अस्लाम अलेकों आज की रेसिप्य है रस्मलाई जो क्या हम मलनवाले मिलिक पाउडर यह हमने एक बोल दिया है इसमें वन फॉर्थी स्पून बेकिंग पाउडर आट कर दिये हमने और हम एक अंडा लेंगे एक लेंगे और उसे बोल में आट करके से अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे अपनी बेकिंग पाउडर के साथ अच्छी से पेट लेंगे वं इसे अजिक हमारी बेकिंग पाउडर अच्छी से अडमे मीक्स हो जाए इसमें को अच्छी से मिक्स कर ली अब हम इसमें और इसे हमने अपने मेजरिंग कप से मेजर करके लिए हाफ कप और इसे हम अंडे में अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे अपको थोड़ी थोड़ी कड़के आइट करनी है देखिए हम थोड़ी थोड़ी कड़ी काईट कर रहे और अपने अंडे में से अच्छी तरह से मिक्स कर लिया अगर हम इसे 10-15 मिनुट रेस्ट पे रखेंगे कि हमारा आटा पुड़ी अच्छी तरह से सूखा हो जाए यह देखिए 10-15 मिनुट के बाद हमारा आटा कैसे अच्छी तरह से सूख गया है अब हम इसके छोटे-छोटे बॉल्स बना लेंगे अगर आपको आटा गिल्ला लगे तो आप इसे थोड़ा सल जादा टाइम के लिए रेस्ट पे रख दीजिए और पिर इसके बॉल्स बना लेंगे लिखिए कैसे बराबर हमारे बॉल्स बन रहे हैं ऐसे हमको सब इसके बॉल्स बना लेने हैं यह हमने एक पैन दिया है अपना और इसमें वन एन हाफ कप मिल्क लिया है और इसमें हमने इलाइची आट कर दी है ग्रीन एलाइची और वन एन हाफ ती स्पून हमने इसमें मिल्क पॉडर आट कर दिया और सबको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे अब हम इसमें शुगर आट करेंगे शकर यहां मैंने वन एन हाफ टेबल स्पून शुगर आट किये आप अपने टेस्ट के सबसे जैसा को मिठा चाय वेसा आट कर लीजिए और इन सबको अच्छी तरह से मिक्स कीजिए और हमें इसमें एक बॉil आने देना है दुर्में बॉil आने के बाद हम इसमें अपने Meg Potter के जो हमने doubles बनाए हैं वाइट कर देंगे सब बॉल्स हम अपने मिल्क माइट कर देंगे और गैस की फ्लेम को हाई कर लेंगे और गैस की फ्लेम को हाई करके हमें फिर से इसे अच्छी तरह किसे बॉइल आने तक हाई फ्लेम पड़ी रखना है और हम उपर से इसमें थोड़ा सा केसा राट कर देंगे देखे हैं हमारे दुद में बॉइल आ गया है और हमारे बॉल्स भी देखे थोड़े से बड़े हो गये है अब हमें गैस की फ्लेम स्लो करके इसे पाट से दस मिनट तक और पका लेना है देखे हैं हमने और इसे अच्छी तरह से पका लिया है और हमारे बॉल्स अच्छी तरह से फूल गए है हम इसे गैस की फ्लेम को हम गैस की फ्लेम को आफ करेंगे और इसे अपने सर्विंग डिशेस में निकालके सर्फ करेंगे अब इसे थंडा या गरम सर्फ करें बहुत ही सॉफ्ट बनते हैं प्लीज चैनल को लाइक शेर और सब्सक्राइब कीजिए जढ करेंगे और बनते हैं प्लेम को उना हैं रहाँ आए ऑ्लेम की फ्लेम कहते हैं